नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel. बहुत दिन बाद हम ट्यूटोरियल दे रहे हैं, एक्चुअली टाइम नहीं मिल पा रहा था, तो इसीलिए बहुत दिन से हमारे पास एक एक टाइप का क्वेश्चंस आ रहा है, जैसे कि क्रैश क्रैश क्वेश्चन, जैसे क्रैश हम आ, ये बोलना चाहते हैं, बेसिकली Cubase चलते चलते क्रैश हो गया, Nuendo चलते चलते क्रैश हो गया, नहीं तो किसी का है Cubase 12 डबल क्लिक किया है, डबल क्लिक हो जाने के बाद चल रहा है चल रहा है चल रहा है, V S T three search करते करते, मतलब प्लगइन सर्च करते करते बंद हो गया, फिर से दोबारा नहीं चल चल रहा है, फिर सेम जगह पर चला जा रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम किस, पहले हम एक एक करके चालू करते हैं। तो देखिए इस टाइप का प्रॉब्लम आप लोग, हम भी एक 158 नंबर वीडियो दिया था, नंबर 158 जो लोग देखा है, Error लॉग इन Cubase. तो Cubase बोलिए, Nuendo बोलिए, सभी में इस टाइप का एरर आ सकता है, सभी में आ सकता है। तो इसका कारण क्या है? तो देखिए लॉग किधर से मिलता है, पहले तो ये जानना पड़ेगा किधर से मिलता है। तो इधर पाथ आप लोगों को दे दिया जाएगा, जैसे कि ये वाला अगर हमारा ट्यूटोरियल देखेंगे तो इसमें C program file Steinberg Cubase 5 Cubase log. तो ये लॉग क्या है? लॉग में लिखा हुआ होता है किसका कारण से, कौन सा कारण से ये क्रैश हो गया, कौन सा कारण से नहीं खोल रहा है, तो ये लॉग में होता है। तो जब आप लोग लॉग खोलोगे किस टाइप का देखने में लगेगा, हम जा रहा है पर्टिकुलरली इस टाइप का जगह में जा रहा है, C drive program file, program file x eighty six, ठीक है, ये ये वाला जो है एक्स एटी सिक्स वाला है, program file, sorry program file ही दिया है, एक मिनट, प्रोग्राम फाइल आ, इसमें जा रहा है। उसके बाद आ, हम लोगों को जाना पड़ेगा Cubase 5, अच्छा Cubase 5 ना स्टेनबर्ग में जाना पड़ेगा, स्टेनबर्ग में हम लोग चला जाएंगे स्टेनबर्ग। उसके बाद Cubase 5, उसके बाद Cubase 5 तो है नहीं, Cubase 11 है, Cubase 12 है, Nuendo, अच्छा हम थोड़ा सा Nuendo में दिखा रहा है, प्रोग्राम फाइल एक्स एटी सिक्स के अंदर दिखा रहा है, इसमें भी Cubase 5 शायद होगा, देख लेते हैं, स्टेनबर्ग Cubase 5, ठीक है। इसके अंदर बोल रहा है क्या, Cubase 5 के अंदर Cubase लॉग होता है, तो लॉग इधर कोई लॉग हुआ नहीं है क्योंकि Cubase 5 हम चलाया नहीं है, और Cubase 5 अगर चलाया भी है तो हमारा कोई क्रैश नहीं किया है, तो इसीलिए लॉग नहीं दिखा रहा है। तो कोई भी फाइल अगर होगा तो इसमें इधर दिखाएगा, जैसे कि ये दिखा रहा है E A C D L L dot D L L, dot D L L मतलब इसका इस टाइप का दिखाएगा। हम इस इधर इधर एक न्यू कर रहे हैं, इसमें दिखाएगा Cubase five dot L O G, ऐसा टाइप का दिखाएगा, Cubase 5 डॉट, ये वाला जो डॉट है ना, ये एल ओ जी हो जाएगा, इस टाइप का हो जाएगा, दिखने में ऐसा टाइप का होगा। तो इसको राइट क्लिक करके खोलना पड़ेगा, ओपन विथ नोटपैड करना पड़ेगा। जिसका पास नोटपैड है नहीं, जो जिसका पास इधर ओपन विथ नोटपैड नहीं दिखा रहा, तो चूज अनदर ऐप्स करके आप नोटपैड को खोल सकते हैं, देख सकते हैं इधर से। तो नोटपैड को सिलेक्ट करके जब जस्ट वन करेंगे तो इसमें लॉग कुछ लिखा नहीं है, हम कुछ लिख देते हैं तो इस टाइप का कुछ लिखा आप लोगों को मिलेगा। जैसे कि ये वाला कोई वीएसटी का नेम भी हो सकता है, कोई प्लगइन का नेम भी हो सकता है, इस टाइप का दिखाएगा। तो इसमें लास्ट का जो ऑप्शन होगा, जैसे कि जैसे ये हो गया, ये हो गया, ये लास्ट का ये लाइन है, वो लाइन देखना पड़ेगा। जैसे इसको हम सेव कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए अभी हम इसको राइट क्लिक करके अगर ओपन करेंगे, ओपन विथ नोटपैड करेंगे तो उसमें वही दिखाएगा, इस टाइप का आप लोगों को दिखाएगा। तो ये वाला जो है इसको लास्ट का देखना पड़ेगा, तो उसमें आप लोगों को दिखाएगा कोई वीएसटी का नेम हो सकता है, कोई प्लगइन का नेम हो सकता है, और कोई ऐसा कोई हो सकता है जैसे कि रिसेंटली आपने कुछ डेमो वर्जन प्लगइन यूज़ किया है जो प्लगइन का टाइमिंग पीरियड चला गया, ठीक है, मतलब वो प्लगइन का टाइम चला गया, पंद्रह दिन का टाइम था, पंद्रह दिन का टाइम चला गया, तो वो भी हो सकता है। तो फर्स्ट क्या हम लोगों को करना चाहिए, तो चलिए हम लोग बोल रहे हैं बेसिकली इस टाइप का अगर कोई लॉग दिखाएगा तो फर्स्ट हम लोगों को करना ये चाहिए, जो प्लगइन हम लोग लास्ट में यूज़ किया है, लास्ट में यूज़ किया उसको हम अनइंस्टॉल कर देंगे। कैसे करेंगे ना, एकदम कंट्रोल पैनल में जाएंगे, कंट्रोल पैनल में जाके पर्टिकुलर वो प्लगइन दिखाएगा तो अनइंस्टॉल कर देंगे। कर देने का बाद अगर चलाएंगे तो Cubase खुल जाएगा, Nuendo खुल जाएगा। अगर नहीं होगा तो जो पर्टिकुलर प्लगइन आपने यूज़ किया है, बहुत सारा अभी नेट में तो मिल रहा है, बहुत सारा लोग डाउनलोड भी कर रहा है और उसका साथ साथ पैच भी कर रहा है, पैच भी कर रहा है, ठीक है। पैच मतलब क्या है, एक अनवांटेड फाइल होता है, जो फाइल पर्टिकुलर वो फाइल, जो फाइल पर्टिकुलर वो वीएसटी को नहीं तो वो प्लगइन को फुल वर्जन बना देता है। तो अभी पैच तो आपने मार दिया है, मगर पैच के लिए जो इसके ऊपर असर पड़ा है, आप लोगों का जो एंटीवायरस होता है तो ये एंटीवायरस इसको ब्लॉक कर रहा है, इसीलिए ये चलाना नहीं देता है। प्रॉब्लम यही हो, हो जाता है, क्योंकि अपने आप लोगों ने एंटीवायरस रख दिया है कंप्यूटर में, तो कंप्यूटर में एंटीवायरस रख दिया है, पैच तो हो गया है, पैच का जो फाइल जनरेट हुआ है पर्टिकुलरली फुल वर्जन के लिए जो फाइल जनरेट हुआ है वो फाइल आप एंटीवायरस उसको बोलना चाहते हैं पर्टिकुलर वो फाइल वायरस है। तो इसीलिए जब Cubase सर्च कर रहा है पर्टिकुलर वो फाइल को, उस टाइम में उसको ब्लॉक कर दे रहा है, इसीलिए हैंग कर जा रहा है और लॉक चला आ रहा है। हैंग जब भी करेगा तब भी लॉक चलाएगा। ये हो गया एक और एक कारण। उसके बाद और एक कारण हो सकता है, जैसे कि V S T, V S T two and V S T three ये दो जो चीज़ है पर्टिकुलरली अभी जो वी एस टी थ्री बना है ये ओनली फॉर 64 बीट के लिए, मतलब Cubase 12, Nuendo 12 और 11 और 10 और 11 और 10 ऐसा। मतलब Cubase 4 का बाद जितना सारा Cubase, जैसे कि Cubase 5 हम छोड़, वो छोड़ दीजिए, Cubase 5 के बाद हमने ज़्यादातर Cubase 5 में आ, वीडियो का प्रोजेक्ट ज़्यादा होता है। हम Cubase के बाद 8 बोलिए, 9 बोलिए, 10 बोलिए, 11, सब सब 64 बीट है, मतलब इसका ऑपरेटिंग 64 बीट है। और वी एस टी टू ये 32 बीट का है, इसमें Cubase 5 चलता है और Nuendo 4 चलता है, ठीक है। अभी किसी भी कारण से नया कोई एक वी एस टी आया है, नया कोई एक प्लगइन आया है, आप लोगों ने इंस्टॉल कर दिया, उसमें एक मार्किंग रहता है, छोटा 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 बॉक्स रहता है, ये वी एस टी टू के लिए, ये वी एस टी टू के लिए, और एक छोटा बॉक्स रहता है ये वी एस टी थ्री के लिए। तो ऐसा ऐसा करके रहता है। तो आप लोगों ने चेक कर दिया है दोनों को ही, तो ये वी एस टी टू भी इंस्टॉल हो गया और वी एस टी थ्री भी इंस्टॉल हो गया। तो Cubase 2 5 जब खोलने के लिए जाते हैं, अगर वो वी एस टी थ्री को कॉल करेगा तो पर्टिकुलरली क्या होगा, खोल नहीं पाएगा। उस, उसी कारण से भी हो सकता है लॉक बन जाएगा, उसी कारण से हैंग कर गया, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। अभी और एक पॉइंट में जा रहा है जो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत सारा लोग करता क्या है, इतना सारा इफेक्ट प्लगइन लगा देता है, इफेक्ट प्लगइन लगाने के बाद वो प्रॉब्लम उधर उधर से भी आ जाता है। जैसे कि आ, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 फाइल में इफेक्ट लगाया है अलग अलग करके, इसमें भी कंप्रेसर लगाया, लिमिटर लगाया, इसमें भी कंप्रेसर लिमिटर, इसमें भी कंप्रेसर लिमिटर, मगर इसका जो मशीन है इसमें एट जी बी रैम है, एट जी बी रैम है और प्रोसेसर भी हम लोग बोल सकते हैं आई थ्री वाला प्रोसेसर है, ठीक है। मगर ये जो एट जी बी रैम है आप लोग ये देख लीजिएगा, क्योंकि जब हम लोग कोई, जैसे ये वाला Nuendo हम लोग चला रहे हैं, ये चल रहा है, इसको अगर हम प्ले करें तो इसको ये चल रहा है, ठीक है। जो डेटा हम रिकॉर्ड करेंगे, जैसे कि ये वाला अगर रिकॉर्ड में क्लिक करके अगर रिकॉर्ड हम लोग करेंगे तो ये जो रिकॉर्डिंग हो रहा है ये पर्टिकुलर पहले रैम से हो रहा है, ये रैम से रिकॉर्ड रैम में जा रहा है पहले डेटा, अभी हार्ड डिस्क में गया नहीं है। जब हम स्टॉप कर रहे हैं तब ये हार्ड डिस्क में जा रहा है, ठीक है। तो जब बजाते हैं, जब प्ले होता है तो उस टाइम में रैम के ऊपर ज़्यादा प्रेशर पड़ जाता है और सीपीयू का ऊपर भी प्रेशर पड़ जाता है। तो इतना प्रेशर पड़ने का कारण से, मतलब जो कैपेसिटी उनका मशीन में नहीं है, वो कैपेसिटी का बाहर अगर कुछ चलाने के लिए जाएगा, साउंड फटने लग जाएगा, साउंड बंद होने लग जाएगा, कभी-कभी चलेगा, कभी-कभी बंद हो जाएगा, ये हो जाएगा। उसके बाद हैंग कर जाएगा। और ये भी हो सकता है जो प्रोजेक्ट आपने सेव किया है प्रोजेक्ट फाइल भी उड़ गया। जैसे कि प्रोजेक्ट जब हम लोग सेव करते हैं Cubase में सीपीआर फाइल में सेव होता है, सीपीआर, जैसे कि वन मतलब डॉट का बाद सीपीआर रहता है, और Nuendo में क्या रहता है, डॉट का बाद एनपीआर रहता है।
तो ये देख के आप लोग समझ पाओ जाओगे ये Nuendo फाइल है और ये Cubase फाइल है। तो इसी इसी कारण से भी इस टाइप का प्रॉब्लम डेफिनेटली आ सकता है। तो लॉग में इंडिकेशन रहेगा, पर्टिकुलर लॉग में अगर देखोगे तो उसमें इंडिकेशन रहेगा ये इस कारण से ऐसा प्रॉब्लम हुआ है। तो उस टाइम में आप लोग आप लोगों को क्या करना पड़ेगा ना, फ्रीज करना पड़ेगा। फ्रीज कैसे करेंगे ना, जैसे कि ये वाला ट्रैक में अगर ज़्यादातर हम इफेक्ट लगाएंगे, जैसे कि ये हम कंप्रेसर लगा दिया, उसके बाद दूसरा कोई लगा दिया, आ, इसको लगाने दीजिए कि ये अच्छा आ गया, ये वाला कंप्रेसर लगा दिया, उसके बाद डिले लगा दिया, उसके बाद और भी मतलब पूरा पूरा इधर जितना सारा है सब ये कर दिया, ये ये वाला भी है, ये ये लगा दिया, पूरा अच्छे आर्ट लगा दिया। इसके कारण से क्या हो जा रहा है, एक ट्रैक का वेट थोड़ा ज़्यादा हो जा रहा है। इसीलिए क्या है, ये डिवाइस के अंदर जाके अगर वीएसटी परफॉर्मेंस देखेंगे तो जितना बड़ा होगा तो वीएसटी परफॉर्मेंस का लेवल बढ़ जाएगा। तो ये 50% के ऊपर अगर चला जाएगा साउंड फटने लग जाएगा, ये होगा ही होगा, साउंड फट जाएगा। तो इसीलिए ये हो जाने के बाद आपको फ्रीज कर देना पड़ेगा। ये वाला बटन जो छोटा वाला बटन है इसको फ्रीज बोलते हैं, ये वाला बटन इसको फ्रीज बोलते हैं। तो जब कोई ऑडियो आएगा, जैसे कि हम मान लीजिए हम कुछ ऑडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, इसको ये करके इसको hello hello check one two three four five six, ये ऑडियो आ गया, ठीक है। अगर इसको हम इसको ऐसा करके चलाएंगे, इफेक्ट दे के डाल के चलाएंगे, हेलो हेलो चेक 1 2 हो रहा है, हेलो चेक 1 2 हो रहा है, हेलो चेक 1। तो अभी देखिए ये इसको अगर हम लोग फ्रीज करेंगे, ऐसा क्लिक करके फ्रीज करेंगे तो ये ट्रैक में जब ई बटन क्लिक करोगे इसको कुछ एडिट करना देगा, मगर चलेगा, एकदम ठीक चलेगा, जो आपने सेट किया है वो चलेगा, मगर इसका उतना ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं रहेगा। तो ऐसा करके अगर करोगे तो आप लोगों का ये जो लॉग एरर, जैसे कि क्रैश करने के एरर थोड़ा कम हो जाएगा। और हम लोग अगर आ, आ, अगर जाएंगे Cubase 12 में अगर जाएंगे तो 12 में क्या है, नॉर्मली वी एस टी थ्री जो हम लोगों ने यूज़ करते हैं, पर्टिकुलर वी एस टी थ्री, ये ज़्यादातर वी एस टी थ्री, ठीक है, ज़्यादातर प्रॉब्लम जो होता है लास्ट का जो सॉफ्टवेयर, मतलब जब Cubase खोल रहा है उस टाइम में एक वीडियो रिकॉर्डिंग रिकॉर्डर ऑन कर दीजिए, ठीक है। अचानक से बंद हो जाने से आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे कौन सा जगह पर आके बंद हुआ है। तो वीडियो ऑन कर दीजिए, वीडियो स्क्रीन रिकॉर्ड कर लीजिए, उसके बाद उसको स्लोली देखिए, वीडियो को स्लोली देख के देखते जाइए। जैसे कि ये वाला जो है ये कौन सा जगह पर आया है, तो आप आइडेंटिफाई कर पाओगे लास्टली हम लोग जो सॉफ्टवेयर यूज़ किए हैं ये सॉफ्टवेयर इसमें सूट नहीं कर रहा है, तो उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए, Cubase खुल जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो थैंक यू दोस्तों, thank you for watching this video. Basically ये थोड़ा ज़्यादातर रिस्पॉन्स इसके ऊपर आया है, अभी भी चल रहा है, मतलब हम हमको हम अब आप लोगों को बोला है तो आप लोग मैसेज कीजिएगा, क्योंकि फ़ोन करने से हम उठा नहीं पाते हैं। मैसेज करोगे तो ठीक है, हम देख लेंगे, आ, उसके बाद हो सके तो हम ट्यूटोरियल दे देंगे। तो मैसेज, ज़्यादातर मैसेज यही आया है हमारे पास, जैसे कि Cubase क्रैश कर जा रहा है, ट्वेल्व बोलिए, टेन बोलिए, इलेवन बोलिए, फाइव बोलिए, Cubase क्रैश हो जा रहा है। तो इस टाइप के Error आ जा रहा है, हमको पिक्चर उठा के भेज दे रहा है। तो हम बनाया था, देखिए ये वाला हमारा ही वीडियो है, हम बनाया था, इसके म्यूजिकल ट्रेनिंग का ही था। अभी इसके म्यूजिकल ट्रेनिंग चेंज हो गया, साउंड नॉलेज हो गया, तो वही हम नेम चेंज किया, वो इसके म्यूजिकल ट्रेनिंग के अंदर था, ये साउंड नॉलेज के अंदर जाएगा। तो आप लोग देख लीजिएगा जो हम बोल रहे हैं, एक बार करके देखिए, हमको लगता है आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। Thank you दोस्तों, thank you for watching this video.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए साउंड नॉलेज को और करें अपने Music कॉम्पोजिशन का सपना साकार। Download the app now.